Naseeruddin Shah बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेताओं में से एक हैं और उन्होंने समय समय पर दमदार किरदार निभाकर अपनी काबिलियत दर्शकों के सामने साबित की है। आज वो किसी पहचान के मोहताज नहीं हैं और कई बार वो अपने बयानों को लेकर भी चर्चा में आ जाते हैं। Naseeruddin Shah ने फिल्मों में सकारात्मक और नकारात्मक हर तरह के किरदार निभाए हैं और उनके कुछ किरदार ऐसे भी रहे हैं जो लोगों के दिलों में बस गए हैं और उनकी दमदार परफॉर्मेंस के चलते कई बार उनके आगे हीरो भी फीका पड़ जाते हैं। उनकी प्रमुख फिल्मों में मिर्च मसाला, स्पर्श, अल्बर्ट पिंटू को गुस्सा क्यों आता है, जाने भी दो यारो मोहरा, सरफरोश जैसे फिल्में शामिल हैं। और दोस्तों, Naseeruddin Shah को बेमिसाल अभिनय के लिए उन्हें पद्मश्री और पद्म भूषण जैसे अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। इसके अलावा उन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। उन्होंने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत श्याम बेनेगल की फिल्म निशांत से की थी, जो 1975 में रिलीज हुई थी। Naseeruddin Shah की पहली फिल्म से उनकी निजी ज़िंदगी का एक ऐसा किस्सा जुड़ा है जो शायद उनके सभी फैंस न जानते हो। उन्होंने अपनी पहली फिल्म से जुड़े इस दिलचस्प किस्से को एक बार जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल में सुनाया था। और Naseeruddin Shah का कहना था कि वो दिखने में खूबसूरत नहीं थे और बॉलीवुड में हीरो बनने के लिए हीरो जैसा दिखना ज़रूरी है, वो जो गुड लुकिंग हो और जिसके डोले सोले देखकर लड़कियां उस पर फिदा हो जाए। लेकिन दोस्तों, Naseeruddin Shah में ये क्वालिटी कभी नहीं रही। ऐसे में एक दिन उनकी गर्लफ्रेंड ने यह कहकर उनसे ब्रेकअप कर लिया कि वो बॉलीवुड फिल्मों के हीरो की तरह सुंदर नहीं हैं। और Naseeruddin Shah ने बताया कि सुंदर न होने की वजह से ही श्याम बेनेगल की फिल्म में उन्हें ब्रेक मिला था। दरअसल श्याम बेनेगल को जैसा किरदार हीरो के लिए चाहिए था, उस लुक में Naseeruddin Shah बिल्कुल फिट बैठ रहे थे। भले उनकी गर्लफ्रेंड उन्हें लुक्स को लेकर छोड़कर चली गई हो, लेकिन इसी कारण से ही Naseeruddin Shah को उनकी पहली फिल्म मिली थी। और Naseeruddin Shah की निजी ज़िंदगी की कहानी भी किसी फिल्मी कहानी की तरह ही है। आपको बता दें कि Naseeruddin Shah ने परवीन मुराद से शादी की थी, जो उम्र में उनसे करीब पंद्रह साल बड़ी थी। उनकी इस शादी से उनके घर वाले बेहद नाराज़ थे और शादी के एक साल बाद ही उन्हें बेटी पैदा हुई और उनका नाम है हिबा शाह। और Naseeruddin Shah परवीन से मोहब्बत करते थे, लेकिन शादी के बाद उनके बीच झगड़े होने लगे। इसके बाद दोनों ने अलग होने का फैसला कर लिया और इन सारी परेशानियों को दरकिनार करते हुए Naseeruddin Shah ने national school of drama join किया और फिल्मी दुनिया में रम गए। थिएटर करते हुए Naseeruddin Shah की मुलाकात रत्ना पाठक से हुई थी और दोनों पहली बार एक प्ले के लिए मिले थे। इस प्ले का नाम था संभोग से संन्यास तक, जिसका निर्देशन सत्यदेव दुबे कर रहे थे। और रत्ना नासिर से तेरह साल छोटी है, लेकिन प्यार में उम्र कहाँ मायने रखती है जनाब।
Naseeruddin Shah परवीन से अलग ज़रूर हुए थे, लेकिन उन्होंने तलाक नहीं लिया था। इसीलिए शुरुआत में उन्होंने रत्ना से शादी नहीं की, बल्कि लिव इन में रहना शुरू कर दिया। इसके बाद 1 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को दोनों ने रत्ना की मां के घर पर शादी कर ली। और दोस्तों, आज भी Naseeruddin Shah फिल्मों में सक्रिय हैं। भले ही आज Naseeruddin Shah फिल्मों में बहुत ही कम नज़र आते हैं, लेकिन आज भी वे फिल्मों में सक्रिय हैं और आज भी अपनी दमदार एक्टिंग से दर्शकों का मन लुभा रहे हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को ये बहुत ही मज़ेदार किस्सा जो है वो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वाचिंग करने के लिए।